अगर ये वोट वोट नहीं दे रहे जी हम उसे, अगर वे ये कहेंगे ना अपना सिर तार के दे दो, हम तो गर्व महसूस करेंगे, अपना कलम कर देंगे सिर उनके लिए। हमारा आंदोलन दब रहा था, चरम सीमा पे बिल्कुल खत्म होने के कागार पर था, सरकार उसे दबाने की कोशिश करी थी। जब जयंत चौधरी मसीहा बन के, जब हम रो रहे थे ना अंदर खाट पे के अब धरना उठ जगह सरकार भगा देगी, जब मसीहा बन के पब्लिक के बीच में आए थे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Hunkar 24x7। एक बार फिर हम ढिकौली गांव में हैं, एनालिसिस करेंगे दो दस तारीख का जो मतदान हुआ है उसमें कौन सी पार्टी का यहाँ से विधायक बन रहा है, ये बात करते हैं। क्या मानते हो साहब, कैसा माहौल रहा?
माहौल बहुत अच्छा रहा जी, अच्छा माहौल रहा बहुत ही।
अच्छा
और यहाँ से विधायक जो बनेंगे अहमद हमीद जी बनेंगे।
अच्छा,
हाँ, पहली बार जो विधायक थे यहाँ के वो जो है धामा जी थे, अब की बार नहीं हो पाएंगे।
अगर ये बात करें कैसे विधायक बनेंगे, मैं आपसे आंकलन लग कैसे किया आपने?
आकलन ऐसे किया जी, जब पहले जब विधायक लड़े थे अहमद हमीद जी थे, और सपा से भी बसपा से भी लड़े थे, और जो ये रालोद से भी थे, ये तीनों अलग अलग थे। धामा जी एक साइड में थे। अब गठबंधन है, तीनों एक साथ हैं। पहले भी गठबंधन जीत रहा था, ये वोट पड़ी थी एक लाख तीन हज़ार धामा जी के खिलाफ, धामा जी को मिली थी तिरानवे हज़ार वोट। अब की उस पहले ही उसके खिलाफ एक लाख तीन पड़ी थी। अब
जैसे तिरसठ हजार बासठ हजार कुछ वोट अहमद हमीद को बसपा से चुनाव लड़े थे, तो उसमें बसपा की वोट भी थी पूरी, आपने सारी कैसे जोड़ ली?
हाँ जी, नहीं बसपा की तो थी जी, बसपा की अब की बार भी तो आ रही है ना, बसपा की वोट गई कहाँ, अब की बार भी प्लस में है।
पहले ज़्यादा थी, इस बार कम है।
हाँ जी, ये बसपा से तो इनसे लोग जुड़े हैं अब भी, तो फिर जागे कहाँ वे वोट, वे तो इस पर ही रहेंगी। अब की बार तो जो है पक्का जो है यही होंगे।
तो कितनी वोटों से आकलन लगा रहे हो, कितनी वोटों से जीत होगी?
और फिर कम से कम पच्चीस हज़ार प्लस से जी। हाँ जी, इतने माइनस में चले जाएंगे धामा जी। हाँ, और पे,
तो धामा जी को कितना वोट मिलेगा?
आ, मेरे ख्याल से पैंसठ के करीब मिलेगा, बासठ पैंसठ के करीब इन्हें वोट मिल पाऊँगा। और आगे आने का भी चांस नहीं है, क्योंकि अहमद हमीद जी तो एक ऐसे नेता से जुड़े हुए हैं जो चरित्रवान हैं, बेदाग, जिनके कोई दाग नहीं है और जिनका सम्मान दूसरी पार्टी भी करती है। ये तो एक ऐसे नेता हैं, हमें सब बहुत गर्व हो रहा है कि हमने ऐसे नेता को सपोर्ट करा जो एक अच्छे खानदान से ताल्लुक़ रखे हैं। और ये देख लो कि मजदूर की आवाज़ उठाने वाले हैं, किसान की आवाज़ उठाने वाले हैं,
तीन पीढ़ी के यहाँ तीन पीढ़ी के नेता हैं ये, इनका यही कहना है कि तीन पीढ़ी के नेता हैं, खानदानी आदमी हैं ये लोग, लोगों के बीच में रहते हैं, दुख सुख में रहते हैं, हारने के बाद भी और जीतने के बाद भी, कोई मौका ऐसे भी रहा पीछे हारे हैं दो बार, उसके बाद भी ये लोगों के बीच में रहते हैं। और क्या कहें,
एक अच्छे एक अच्छे खानदान से ताल्लुक़ रखे हैं। आप देख लो, तीन पीढ़ी से लगा के देख लो, अगर मजदूर की आवाज़ उठाने में हमेशा आगे रहे हैं। जब हमारा आंदोलन दब रहा था, चरम सीमा पे बिल्कुल ख़त्म होने के कागार पर था, सरकार उसे दबाने की कोशिश करी थी। जब जयंत चौधरी मसीहा बन के, जब हम रो रहे थे ना अंदर खाट पे के अब धरना उठ जगह सरकार भगा देगी, जब मसीहा बन के पब्लिक के बीच में आए थे।
जयंत चौधरी ने किसानों का सहयोग किया था, किसानों के बीच में जा कर के इनका साहस बढ़ाया था कि चिंता मत करो, मैं आप, आपके साथ हूँ। ये बिल्कुल हमने भी देखा था अपनी आंखों से। क्या मानते हैं साहब?
एक एक मिनट, एक मिनट, अगर ये वोट वोट नहीं दे रहे जी हम उसे, अगर वे ये कहेंगे ना, अपना सिर तार के दे दो, हम तो गर्व महसूस करेंगे, अपना कलम कर देंगे सिर उनके लिए। ये ये नहीं है।
बहुत बड़ी बात इन्होंने कही है। आप देख रहे हैं कि जयंत चौधरी के लिए अपना सर कलम कराने के लिए भी लोग तैयार हैं। ऐसे खान बेदाग नेता है, ऐसे खानदान से नेता हैं।
बेदाग नेता है, हमें गर्व हो रहा कि हम ऐसे नेता को, ऐसे नेता को सपोर्ट कर रहे हैं।
चौधरी चरण सिंह यहाँ से प्रधानमंत्री भी रहे हैं और जो अजीत सिंह है वो मंत्री भी रहे हैं। बहुत लोगों के बीच में रहे हैं, किसानों के बीच में रहते हैं।
उनके खानदान पर आज तक एक भी दाग नहीं है, शुरू से आखिरी तक दे दो, देख लो आप। हम तो बहुत गर्व कर रहे हैं कि ऐसा नेता हमें मिला है। और मैं तो सभी से भाइयों से अनुरोध कर रहा हूँ कि अच्छे नेता को, जिसे दूसरी पार्टी भी अच्छा कहती है, उसे वोट दो ना। जब दूसरी पार्टी भी अच्छा कहती है तो उसे दो, अच्छा तो अच्छा ही होता है। बताओ तो, बोलने में परफेक्ट है, कोई गलत नीति का प्रयोग नहीं करते, कभी किसी जाति पाति का धर्म का भेदभाव नहीं करते। अच्छे लगे जी हमें तो बहुत।
क्या कहेंगे आप?
बस जी बढ़िया है बिल्कुल जयंत चौधरी अब घनी वोटू तो जीतेंगे हमारे नेता हैं प्रिय नेता बिल्कुल हमारे।
छत्तीस सीट यहाँ से बात करें, छत्तीस सीट उनको मिली थी पश्चिम उत्तर प्रदेश से, तो कितनी सीट जीत करके आएँगे?
छत्तीस में तो, तो एक आधी बचेगी नहीं तो सारी जीत रहे।
अच्छा, बात करें बात करें अगर जो बात करें हम लोग, पहले चरण हुआ दस तारीख को, दूसरा चरण चरण जो चौदह तारीख को हुआ, अब तीसरा बीस तारीख को होने वाला है, क्या स्थिति रहेगी?
स्थिति बहुत बढ़िया रहेगी बिल्कुल बढ़ोतरी लेकर चलेंगे शुरू से ही। जब यंत्र बढ़ोतरी लेकर चले आगे चलेगी।
बिल्कुल यहाँ के जो चुनाव हुआ है, लोग जो बड़े नेता हैं लोग भारतीय जनता पार्टी के, उनके हमने भी देखा है कि उनको ये लग रहा है, जो इन्होंने एनालिसिस किया है कि यहाँ से दो चरणों में हम हार रहे हैं। आज लखनऊ के अंदर मीटिंग बैठी है भारतीय जनता पार्टी की, बड़े बड़े पदाधिकारी वहाँ इकट्ठा हो रहे हैं कि चुनाव की रणनीति बदलने के लिए आगे चुनाव कैसे लड़ा जाए। बिल्कुल निसंदेह उनको इस चीज़ का हार का डर नजर आ रहा, वो देखने को मिल रहा उनके बीच में। और लोगों से बात करेंगे, क्या हुआ, क्या मान लग रहे हो साहब इस बार?
हमें तो ऐसा लग रहा जी कि इनका जो है भारतीय जनता पार्टी का सूरज पश्चिम तक डूबता चले जाएगा और पूरा मतलब बिल्कुल ही अंधेरा हो जाएगा पूरब लो इतने चुनाव होगा।
तो जो पहले दो चरण हुए थे, कितनी सीट मानते हैं आप गठबंधन को?
गठबंधन को तो लगभग मुझे लगे इनके तीन हिस्से रहेंगे जी गठबंधन।
बहुत जगह लोग जो शर्त लगा रहे योगेश धामा की चुनाव पे लेकर के, योगेश धामा और अहमद हमीद की, कि अहमद हमीद जीत रहे हैं, लोग जमीन की शर्त लगा रहे हैं, कितनी इसमें सच्चाई है? इतने अस्वस्थ हो आपके भाई यहाँ से गठबंधन का प्रत्याशी जीत रहा है?
हाँ जी बिल्कुल जीत रहा जी।
बिल्कुल।
इसमें सारी सच्चाई है जी। गठबंधन का प्रत्याशी जीत रहा है और बहुत ज़्यादा बहुमत से जीत रहा। लगभग पैंतीस चालीस हज़ार वोटों तक गठबंधन का प्रत्याशी जीत रहा जी। और जो लोग हिंदू मुसलमान की बात कर रहे हैं जी उन्हें मैं आपको बताऊँ <clears throat> कि हिंदू मुसलमान की एकता का तो पूरा इतिहास भरा पड़ा। ऐसे अनेक उदाहरण है इतिहास में। अगर आप देख लो शहीद भगत सिंह।
हिंदुस्तान की जो नीति है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई का नारा लगाते हैं हिंदुस्तान के लोग, और इसको बांटने में लोग जो भारतीय जनता पार्टी ने भाईचारा खत्म किया, इसमें कितनी सच्चाई है?
बिल्कुल तो मैं आपको वही तो बात बताऊँ।
कितनी सच्चाई है इसमें?
इसमें इतनी सच्चाई है जी, ये लोग तो बंटवारे की राजनीति कर रहे हैं जी। जिस देश का गृह मंत्री कैराना और मुजफ्फरनगर में जाकर यूँ कह रहा जी आपको सन 2013 के दंगे याद है तो कितने दुर्भाग्य की बात है। देश का गृह मंत्री रहते हुए और मतलब इतनी अलगाववादी नीति अपना रहा तो देश की कितनी लिया कितनी खतरनाक नीति है उसकी। और तो हम नहीं कह रहे कि इसमें हिंदू जो चौधरी अजीत सिंह ने भी अपने लोकसभा के चुनाव में कहा था अक मैं चुनाव हारूं या जीतूं, पर इन दो बिरादरियों की एकता मैं करवा के रहूँगा। और वे शायद बहुत हाँ जी, इस चुनाव में बिल्कुल ये हाँ जी।
इस चुनाव में देखने को मिली है। जाहिद हसन की बात करें, जो कैराना से, कैराना के ऊपर उन्होंने पूरा पश्चिम उत्तर प्रदेश का चुनाव लड़ा है तो क्या स्थिति रही है पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश की बात करें?
वे हाँ जी हाँ नहीं जी, जुकर चौधरी अजीत सिंह ने कहा था अपने लोकसभा के चुनाव में, हमने बिल्कुल ही इस विधानसभा के चुनाव में उनका वो सपना बिल्कुल साकार हुआ है। हिंदू मुसलमान
जो जाट समाज की और जाट में और मुसलमान में जो खाई पैदा हुई थी 2013 को में कैराना दंगे को लेकर के, वो खाई जो पैदा हो गई थी, जो भाजपा के लोग लोग कहते हैं कि भाजपा के लोगों ने ये खाई पैदा की थी, तो लग रहा है ये खाई भर गई है इस बार।
हाँ जी हाँ जी, वो बहुत हाँ जी, यह खाई बहुत हद तक भर चुकी है जी। और मैं आपको बताऊँ जी <clears throat> शहीद भगत सिंह के खिलाफ जिन्होंने गवाही दी, वे हिंदू मतलब हिंदू थे वे लोग, वे सिख धर्म से ताल्लुक़ रखे थे, वे हिंदू धर्म से ताल्लुक़ रखे थे, और जिन्होंने भगत सिंह का केस लड़ा वे एक मुसलमान थे। और तो ऐसे तो अनेक उदाहरण हैं हमारे हिंदू मुसलमान के, बहुत बहुत
बहुत बड़ा जो देश आज़ाद हुआ था, इंडिया गेट के ऊपर वहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके नाम लिखे हुए हैं। आज भी हम लोग देखे हैं, देखते हैं कि बिल्कुल भाईचारा रहा हिंदुस्तान के अंदर। जो अब अब हमें जो है बीच में जो ये भाईचारा ख़त्म करने की कोशिश की गई है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, लेकिन इस बार लोग समझ चुके हैं कि कोई भाई, कोई आपस में बैर नहीं रहेगा, आपस में भाईचारे से हम लोग रहेंगे। ये बिल्कुल ये चुनाव में देखने को मिला है, मिल रहा है।
ऐसे भारतीय इतिहास में अनेक उदाहरण है भाई साहब। जब रानी लक्ष्मीबाई पे आप मतलब अंग्रेजों ने चढ़ाई कर दी तो उनका जो वहाँ का राजा था माधवराज सिंधिया, उसने उनके खिलाफ जो है अंग्रेजों से मिलकर उनके खिलाफ साजिश रची, रची और बांदा जिले का जो नवाब था अली मोहम्मद खां, उन्होंने उनकी रक्षा की और उनका मतलब जो अंतिम संस्कार नीरज नीरज ढाका जी, खेती करें जी, किसान है जी।
क्या नाम है पूरा आपका, क्या काम करते हैं? अच्छा, किसान है। कितनी जानकारी रखते हैं, इनको एक एक इतिहास का पता है कि भाईचारे का बहुत बड़ा हमारे यहाँ मिसाल रही है, बहुत ऐसी मिसाल रही है। अच्छा,
तो ऐसे मतलब हमारा इतिहास तो हिंदू मुसलमान की एकता था भरा हुआ इतिहास है। और जिस मुख्यमंत्री जो इसे योगी आदित्यनाथ बोल रहे हैं, ये तो योगी कहलाने के लायक बिल्कुल भी नहीं है जी। ऐसा मुख्यमंत्री जो 80 और 20 की बात करता है और उसे हिंदुस्तान योगी कह रहा तो भले दुर्भाग्य की बात है। हमारे हमारे लिया तो जैसा स्वामी विवेक विवेकानंद था हिंदू धर्म का रक्षक, उन्होंने अमेरिका में कहा था अगर मैं उस देश से आया हूँ और जिस देश में सारे हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सभी धर्म समान रूप से रहते हैं। मैं उस देश से आया हूँ और जिसमें सभी मतलब जो विदेश से दुखी लोग मेरे देश में बसते हैं, तो मेरा तो वो देश है। और ये आज यो जो ढोंगी मुख्यमंत्री है, इसे आज देश योगी आदित्यनाथ कह रहा था। बहुत
सी सी ए एन आर सी को लेकर के आई थी भारतीय जनता पार्टी, कितने लोगों को अभी मुद्दा ठंडे बस्ते में है, तो क्या लग रहा है ये चुनाव के बाद में ये जागेगा क्या मुद्दा?
देखो भाई साहब, भले दुर्भाग्यपूर्ण बात है जो मैं बताऊं तो जो स्वामी विवेकानंद ने अमेरिका में भाषण दिया था शिकागो में उन्नीस सौ तिरानवे में, उसने नू कहा था जी और मैं उस देश भारत से आया हूँ और जिस देश में सभी धर्मों के लोग समान रूप से रहते हैं। मैं उस देश से आया हूँ और जिसमें सभी देशों के सताए हुए लोग रहते हैं। और हमारे उस हिंदुस्तान में भारतीय जनता पार्टी सी और एन आर सी का कानून लाई तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है।
दो लोगों से बात करेंगे, क्या मानते हैं साहब?
भाई कर मैं तो कम मेरे को आता बोलना।
क्या मानते हैं?
मेरे पे करो।
हाँ बोलो बोल बोल।
लोक दल जीतेगी जी बिल्कुल।
वो तो जीतेगी जो जीतेगी, दस तारीख को रिजल्ट आएगा। माहौल कैसा रहा?
माहौल जी पूरा बढ़िया रहा और आगे भी बढ़िया ही रहेगा।
तो आकलन किया आपने, एनालिसिस किया है कि भाई कितने कितनी वोटों से जो आपका कैंडिडेट जीत के आएगा?
पच्चीस तीस हज़ार।
इनका भी यही कहना कि पच्चीस तीस हज़ार वोटों से जीत के आएगा।
देखो जी हम तो।
सच्चाई क्या होगी ये दस मार्च में बात करेंगे। जब तक बने रहिए और देखते रहिए Hunkar 24x7। धन्यवाद।